जय श्री श्याम, जय महाकाली नमः। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों, दोस्तों, आपकी मौत को निमंत्रण दे रही है आपके ही घर में पड़ी हुई यह तीन चीजें। हो जाइए सावधान। अगर अभी के अभी इनको बाहर नहीं फेंका तो दोस्तों बड़ी बड़ी दुर्घटनाएं हो जाएंगी। घर में बीमारियां, गरीबी, कंगाली छा जाएगी। दोस्तों, आपकी ही गलती से आपके पूरे परिवार में मातम छा जाएगा। दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजें पड़ी हैं जो आपकी और आपके परिवार वालों की मौत को आमंत्रित कर रही हैं। दोस्तों, आप लोग जानते भी नहीं हैं कि आपके घर में कुछ ऐसी चीजें पड़ी हुई हैं जिससे आपकी बर्बादी छा रही है। दोस्तों, आप धीरे धीरे कंगाल हो रहे हो, आपका पूरा परिवार धीरे धीरे बर्बाद हो रहा है। आप केवल भगवान को कोसते हैं, आप अपनी किस्मत को कोसते हैं, लेकिन आपकी कंगाली, आपकी बर्बादी की जड़ तो आपके घर में ही छुपी हुई है, आपके घर में ही पड़ी हुई है दोस्तों, और आप अनजान बैठे हुए हो, आपको तो कुछ पता भी नहीं है। दोस्तों, मूर्खों जैसे काम करना बंद कर दीजिए और जो चीजें मैं अभी आपको बताने वाला हूं उसको तुरंत अपने घर से बाहर फेंक देना। अगर नहीं फेंका तो दोस्तों आपकी बर्बादी को कोई नहीं रोक सकता है। यह चीजें दोस्तों आपकी मौत को निमंत्रण दे रही हैं, साथ ही साथ आपके परिवार वालों के ऊपर भी खतरा बन रहा है। दोस्तों, क्योंकि घर में अगर यह चीजें पड़ी रहती हैं तो उस घर में अकाल मृत्यु होना, साथ ही बड़ी बड़ी दुर्घटनाएं होना, जैसे कि एक्सीडेंट होना, किसी की करंट लगने से मृत्यु हो जाना, गंभीर बीमारियां जैसे कि कैंसर की लकवे की ऐसी बीमारियां लग जाना। साथ ही दोस्तों कर्ज बहुत ज्यादा हो जाता है। कर्ज इतना हो जाता है कि इंसान कर्ज से बाहर ही नहीं आ पाता है। जितना कमाता है उससे ज्यादा उसको कर्ज चुकाना पड़ता है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है, आप धीरे धीरे डिप्रेशन में जा रहे हो, तनाव आ रहा है, घर में लड़ाई झगड़ा हो रहा है। दोस्तों, तो अभी के अभी आप अपने घर से इन तीन चीजों को बाहर फेंक देना, नहीं तो दोस्तों वह दिन दूर नहीं जब आपके घर में बड़ी बड़ी दुर्घटनाएं होगी, बड़ी बड़ी परेशानियां आ जाएंगी। दोस्तों दोस्तों मुझे पता है कि आप लोग अनजान हैं, आप लोगों को पता नहीं है कि घर में क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए। आप बस भगवान की पूजा पाठ करते हो, मंदिर जाते हो, आप अपने दिन की शुरुआत करते हो, काम धंधा करते हो और फिर सो जाते हो। लेकिन दोस्तों, आपके घर में ही आप बिना जाने पहचाने कुछ चीजें लेकर आ जाते हो और अपने घर में ही उन चीजों को रख देते हो, जिससे वह चीजें आपके घर में नकारात्मक शक्तियों को आमंत्रित करती है, जैसे कि प्रेत, आत्माएं, बाधाएं। इन चीजों को वह आकर्षित करती है और उसके बाद आपका पूरा घर दोस्तों नकारात्मक शक्तियों से भर जाता है। प्रेत आत्माओं का आपके घर में वास होने लगता है, फिर आपके घर में बड़ी बड़ी परेशानियां, बड़ी बड़ी बीमारियां दोस्तों गृह करने लगती हैं। एक के बाद एक इतनी परेशानियां आ जाती हैं कि इंसान समझ ही नहीं पाता कि उसके साथ हो क्या रहा है। दोस्तों, इंसान को संभलने का मौका भी नहीं मिलता है।
बड़ी बड़ी संपत्ति बिक जाती है दोस्तों, इंसान कर्ज में डूब जाता है, इंसान बीमारियों से घिर जाता है, उसका पूरा घर दोस्तों तितर बितर हो जाता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके साथ ऐसा ना हो तो आप अभी के अभी इन तीन चीजों को अपने घर से बाहर कर देना, वरना बड़ी मुश्किल आपके साथ दोस्तों घट सकती है। दोस्तों, समझदार व्यक्ति वही है जो आज की इस मुख्य और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखेगा, वरना दोस्तों उसको कुछ समझ नहीं आएगा और फिर उसके जीवन में बड़ी बड़ी परेशानी आना शुरू हो जाएगी। देखिए दोस्तों, हमारे घर में कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो हमारी बहुत बड़ी बर्बादी का कारण बन जाती है। आज उन्हीं चीजों के बारे में मैं बताऊंगा। देखिए, सबसे पहली चीज की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। जी हां दोस्तों, सबसे पहली चीज है, अगर आपके घर में कोई पीपल का वृक्ष या कोई बड़ का वृक्ष या फिर दोस्तों कनेर का वृक्ष कहीं पर भी उग रहा हो तो दोस्तों सावधान हो जाइए, उनको उखाड़कर फेंक दीजिए। अक्सर दोस्तों घरों की दीवारों पर जो पुराने घर होते हैं, जो गाड़े के बने हुए होते हैं, या फिर घर के आंगन में जहां आसपास छोटी सी जगह होती है, वहां पर भी पीपल का वृक्ष या फिर बड़ का या फिर कनेर का वृक्ष जन्म ले लेता है। छोटा सा ही होता है, ज्यादा बड़ा नहीं होता है, जिसकी दो पत्ती तीन पत्ती आती है, लेकिन जन्म ले लेता है। दोस्तों कहीं भी छोटी सी जगह पर अगर जन्म ले लेता है तो ये दोस्तों आपके लिए बहुत बड़ा खतरा है। दोस्तों माना जाता है कि अगर घर के आसपास घर का आंगन हो या फिर दोस्तों कहीं घर के द्वार के बाहर हो, अगर वहां पर यह तीनों वृक्ष में से कोई सा भी वृक्ष जन्म लेता है, छोटा सा भी अगर होता है दोस्तों, तो उस घर की बर्बादी को कोई नहीं रोक सकता। उस घर में बड़ी बड़ी प्रेतात्माएं आ जाती हैं। दोस्तों उस घर को दोस्तों शमशान बनने से फिर कोई नहीं रोक सकता है। जी हां दोस्तों, मान्यता है कि यह तीनों घर, मान्यता है दोस्तों कि यह तीनों जो वृक्ष होते हैं, जो छोटे से होते हैं, वह अपनी ओर खतरनाक आत्माओं को, साथ ही दोस्तों प्रेत शक्तियों को आकर्षित करते हैं और फिर उस घर में एक के बाद एक परेशानी आना शुरू हो जाती है। इसलिए आप अपने घर की अच्छे से जांच पड़ताल करें कि कहीं पीपल का वृक्ष, कहीं कनेर का वृक्ष या फिर नीम का वृक्ष या फिर दोस्तों कनेर का वृक्ष या फिर बड़ का वृक्ष जो बड़े बड़े होते हैं, ये आसपास तो नहीं निकल रहे हैं। कई बार दोस्तों घर की छतों पर भी यह पौधे निकल आते हैं। यह जो वृक्ष होते हैं यह निकल आते हैं घर की छत पर। अगर घर की छत पर है तो फिर दोस्तों और ज्यादा सावधान होना पड़ता है और ज्यादा मुश्किलें आ जाती हैं दोस्तों। इसलिए इन चीजों को दोस्तों अच्छे से जांच पड़ताल करें और अगर आपके घर में है तो उसको तुरंत उखाड़कर फेंक दीजिए, वरना दोस्तों बहुत बड़ी मुसीबतों में फंस जाएंगे।
आसान से शब्दों में मैंने आपको बता दिया है, वरना आपको बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ जाएगा। अब दोस्तों, अगली चीज की ओर बढ़ते हैं। देखिए, पेड़ पौधों के बारे में तो मैंने बता दिया, अगली चीज बहुत ही खतरनाक है। दोस्तों, यह हंड्रेड परसेंट आपके घर में मौजूद है। दोस्तों, हर घर में मौजूद है, लेकिन घर के लोग समझ नहीं पाते हैं और फिर उनके जीवन में जो परेशानियां चल रही होती हैं, वह उसका जिम्मेदार अपनी किस्मत को ठहराते हैं, भगवान को ठहराते हैं, अपने फूटे हुए नसीब को जिम्मेदार ठहराते हैं। लेकिन वह लोग नहीं जानते कि उनकी बर्बादी, उनकी कंगाली का कारण तो उनके घर में ही छुपा बैठा है। दोस्तों, वो चीज क्या है, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। उस चीज के बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको वीडियो को लाइक करना पड़ेगा। जी हां दोस्तों, उसके लिए आपको वीडियो को अभी के अभी लाइक करना ही पड़ेगा, क्योंकि वीडियो इतनी महत्वपूर्ण बना रहा हूं आपके लिए, और आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, ऐसा नहीं चलेगा। दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए मुफ्त में इतनी अच्छी अच्छी जानकारियां लेकर आता हूं, आपकी जिंदगी को नरक बनने से बचाता हूं, फिर भी आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। दोस्तों, ये बहुत गलत बात है। बिल्कुल मुफ्त में वीडियो लाइक होती है, कोई पैसा नहीं लगता है। तो कृपया करके वीडियो को लाइक जरूर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में आपके जीवन में अगर कोई परेशानी है तो संकेत दोस्तों, निसंकोच कमेंट बॉक्स में अपनी समस्या लिख दीजिए। मैं बिल्कुल मुफ्त में आपकी समस्या का रामबाण उपाय समाधान बताऊंगा, वह भी बिल्कुल फ्री में, आपसे एक भी रुपया नहीं लूंगा। दोस्तों, दूसरे जो तांत्रिक लोग होते हैं, पंडित लोग होते हैं, उनके पास आप लोग जाते हैं, वह आपसे हजारों लाखों रुपए ठग लेते हैं और आपकी परेशानियों को बढ़ा देते हैं। दोस्तों, मैं आपको आपकी समस्या का बिल्कुल सटीक रामबाण उपाय बताऊंगा। कोई भी ढोंग नहीं, कोई भी पाखंड नहीं, तो कृपया करके आप कमेंट में अपनी समस्याएं लिखिए, चाहे कोई भी समस्या हो। और अगर समस्या नहीं है तो राम का नाम लेने में कौन सी शर्म। अभी जाइए और जय श्री राम या फिर राम राम जरूर लिखे। आपका भाग्य दोस्तों प्रबल होगा, आपकी किस्मत आपका साथ देगी। तो राम राम जरूर लिखें और अपने हिंदू होने का परिचय दे, अपने सनातनी होने का परिचय दे। अगर यही बात मैं किसी मुस्लिम को कहूंगा और उनको कहूंगा कि अल्लाह हू अकबर लिख दो, तो वो लोग सभी लिख देंगे। लेकिन आप लोगों को तो राम राम लिखने में भी शर्म आती है, तो कृपया करके अभी के अभी जाएं और राम राम जरूर लिखें। दोस्तों, अपने हिंदू होने का परिचय दीजिए दोस्तों, वरना वह दिन दूर नहीं कि हर घर में दोस्तों सेक्युलर पैदा होने लगेंगे, जो हिंदू कहने के नाम पर भी आजकल लोगों को शर्म आने लगी है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए।
आइए अब उस चीज के बारे में मैं आपको बता देता हूं, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। अगली चीज दोस्तों ध्यान से सुने। देखिए, आपके घर में भगवान का स्थान जरूर होगा। हर हिंदू के घर में भगवान का स्थान होता ही होता है, जिसे हम मंदिर कहते हैं, और उस स्थान में, उस मंदिर में सभी भगवान होते हैं। किसी के घर में लक्ष्मी माता होती है, किसी के घर में बजरंगबली, गणेश जी, सभी भगवान होते हैं। दोस्तों, उसके साथ साथ कुछ पूजा की सामग्री भी होती है, जैसे कि अगरबत्ती होती है, रुई की बत्ती होती है। दोस्तों, यह सब चीजें हर मंदिर में पाई जाती है, हर घर में पाई जाती है। लेकिन एक चीज और है जो हर मंदिर में पाई जाती है, जो नहीं होना चाहिए, और वह है दोस्तों, अक्सर होता क्या है, जब घर में किसी भगवान का फोटो होता है तो हम उस फोटो को मंदिर में रखते हैं, या फिर कभी-कभी जो फोटो होता है उसकी हम घड़ी करके मंदिर के किसी कोने में रख देते हैं, या फिर मंदिर की जो सभी सामग्री रखने की जगह होती है हम वहां पर रख देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आपके घर में एक भगवान की एक से ज्यादा तस्वीर है या फिर फोटो है जो जिसकी पूजा नहीं होती है, जिसको दोस्तों अक्सर व्यक्ति सामग्रियों में रख देते हैं, अक्सर दोस्तों दराज में रख देते हैं, उन सामग्रियों को घर से बाहर करने में ही भलाई होती है। कई लोगों के घर में अगरबत्तियां बहुत दिनों तक पड़ी रहती हैं, पूजा की सामग्री बहुत दिनों तक पड़ी रहती है जो काम में भी नहीं आती है। जो भगवान के फोटो होते हैं उनकी पूजा भी नहीं होती है और वह साइड में ही पड़े रहते हैं। दोस्तों, कई लोगों के घर में भगवान की माता जी की जो चुन्नी होती है, जो माता जी की चुनरी होती है, वह भी साइड में ही पड़ी रहती है, जिसका उपयोग भी नहीं आता है। दोस्तों, साथ ही ऐसी बहुत सी चीजें होती हैं। कई लोगों के घर में नारियल होता है जो उपयोग में नहीं आता है। कई लोगों के घर में दोस्तों भगवान की छड़ी हुई प्रसाद भी कई दिनों तक पड्डी डीढ़ी हुई रहती है। लेकिन यह सारी चीजें दोस्तों अपने अंदर नकारात्मक शक्तियों को आमंत्रित करके ग्रहण कर लेती है। दोस्तों, और ये जो सारी चीजें होती है जो हमारे भगवान होते हैं उनको हमसे नाराज करती है। दोस्तों, इन चीजों के कारण घर में नकारात्मक शक्ति आकर्षित हो जाती है और फिर भगवान भी हमारे घर से रूठ कर चले जाते हैं। भगवान की कृपा भी बंद हो जाती है। इंसान की आदत होती है दोस्तों, अगर कोई चीज काम में नहीं आ रही होती है, यानी कि किसी भगवान की फोटो है और वह उपयोग में नहीं आ रही है, तो वह उस फोटो को कहीं साइड में रख देगा, ना ही उसकी पूजा करेगा और ना ही उसको उपयोग में लेगा। अब उस फोटो को हमेशा वहीं पर पड़ा रहने देगा। सालों साल हो जाते हैं दोस्तों, कई लोगों के घर में महीनों सालों तक वह चीज वहां की वहां ही पड़ी रहती है। कई बार पूजा की सामग्री भी वहीं की वहीं पड़ी रहती है।
दोस्तों, लेकिन आप नहीं जानते कि यह चीजें एक ही जगह पड़ी पड़ी अपने अंदर नकारात्मक शक्ति और प्रेत आत्माओं को आकर्षित करने लग जाती है। वैसे तो ये चीजें शुभ मानी जाती है, लेकिन शुभ तब होती है जब ये चीजें उपयोग में आ रही होती है। अगर हम इन चीजों को हिलाएंगे नहीं, इनकी पूजा नहीं करेंगे, इनका उपयोग नहीं करेंगे, तो ये चीजें फिर नकारात्मक रूप ले लेती है और फिर आपके घर में आप भगवान की कितनी ही पूजा पाठ कर लो, कोई मतलब नहीं रह जाता है। दोस्तों, आपके घर के भगवान भी आपसे नाराज हो जाते हैं, आपके घर के ऊपर और ज्यादा दोस्तों भगवान की नाराजगी टूट पड़ती है। भगवान को कितना ही पूजे लो, कितना ही भोग लगा लो, फिर कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसलिए अभी के अभी आपके घर के जो मंदिर है, जहां भगवान का स्थान है, वहां पर जो अनुपयोगी चीजें हैं, फिर चाहे वह पूजा की सामग्री हो, कुमकुम हो, चावल हो, धूप हो, अगरबत्ती हो, रुई की बत्ती हो, जो उपयोग में नहीं आती है, जो कई महीनों से पड़ी हुई है, फिर चाहे किसी कथा की पुस्तक हो, फिर चाहे किसी आरती की पुस्तक हो, जो उपयोग में नहीं आ रही है कई महीनों से, या तो उनको उपयोग में लेना शुरू कर दीजिए, उन पर गंगा जल का छिड़काव करें और फिर उनको उपयोग में लेना शुरू करें, या तो फिर उनको किसी भी बहते पानी में दोस्तों विसर्जन कर दें, नहीं तो आपके घर में फिर एक के बाद एक मुसीबतें आ जाएगी। घर में अकाल मृत्यु होना, उसके बाद दोस्तों कंगाली छाना, यह सब आना दोस्तों शुरू हो जाता है। तो अभी अभी इन चीजों को बाहर करें। अब जो चीज दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं उसे बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण चीज है। ऐसी चीज दोस्तों आपको कोई और नहीं बताएगा, आपकी जिंदगी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि रिश्ते कभी जिंदगी के साथ साथ नहीं चलते हैं, रिश्ते एक बार बनते हैं, फिर जिंदगी रिश्तों के साथ साथ चलती है। मित्रों, जो इंसान खुद के लिए जीता है उसका एक दिन मरण होता है, पर जो इंसान दूसरों के लिए जीता है उसका हमेशा स्मरण होता है। इसलिए मित्रों, आप प्रेम के लिए जिएंगे तो आप एक ना एक दिन मरेंगे ही, लेकिन यदि आप लोगों के प्रति जिएंगे तो आप उनकी यादों में और उनके दिल में जिंदा रहेंगे। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखेगा। तो आपको बता दें कि इस समय में जो काम आपके हाथ में है फिलहाल उसे पूर्ण करने की कोशिश करें, क्योंकि जब तक आप हाथ के काम पूरे नहीं करेंगे तब तक दूसरे काम आप हाथ में नहीं ले पाएंगे। जीवन में प्रगति देखने के लिए रफ्तार भले ही आपको कम लग रही हो, लेकिन जो भी काम आप कर रहे हैं उसे अच्छे से करने की आवश्यकता होगी और परिवार की समस्याओं को सुलझाने के लिए खुद होकर आगे बढ़ना होगा। आपके आसपास शांतिपूर्ण वातावरण बनाने में आप कामयाब हो सकते हैं हैं और आपके द्वारा रखे गए प्रपोजल को क्लाइंट से सहमति भी मिल सकती है। तो वहीं पैसों की लेन देन से संबंधित बात को लेकर आपको काम शुरू करने के लिए देर होगी, लेकिन ज्यादा देर न करें।
मित्र, क्योंकि अवसर आपके हाथ में हुए दही आपके द्वारा कुछ बदलाव यानी कि परिवर्तन लाने की कोशिश करने की वजह से पार्टनर में भी आपको बदलाव नजर आएगा और शरीर में पानी की मात्रा कम होने के कारण आपको तकलीफ भी हो सकती है। जी हां मित्रों, अब आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि आप जिस परिस्थिति में हैं वह आपको प्रगति नजर आ रही है और केवल अपने इच्छा अनुसार कामों को आगे बढ़ता हुआ ना देख आपको चिंता सता सकती है। मित्रों, दूर दृष्टि रखकर लक्ष्य की प्राप्ति की योजना बनाने की आपको आवश्यकता होगी। साथ ही अपने प्रयत्नों में तेजी लाने की कोशिश करें कि तक आप अपने प्रयत्न नहीं बढ़ाएंगे, अपने प्रयत्नों पर कार्य नहीं करेंगे, तब तक आपकी सफलता के जो मांगोगे वह आपके लिए नहीं खुलेंगे। आर्थिक आवक को बढ़ाने के लिए आपको नए लोगों के साथ जान पहचान और मार्केटिंग क्षेत्र से जुड़ी जानकारी प्राप्त करने की आवश्यकता होगी। पार्टनर द्वारा मनोबल बढ़ने के कारण आप रिस्क लेने से कतराएंगे नहीं और सेहत में सुधार लाने के लिए व्यायाम से आपको तुरंत बदलाव नजर आए। का यह वही काफी समय और काफी प्रयत्नों के बाद आपको स्थिरता प्राप्त हुई है, तो जीवन में फिलहाल थोड़ा आराम करने की आवश्यकता होगी और अपने स्वास्थ्य को ठीक करने के लिए भी आपको अपने प्रयत्न करने होंगे। मित्रों, जिसके द्वारा सकारात्मकता भी बनी रहेगी और आगे बढ़ने की चाह भी आप आगे बढ़ेगी। अब बस आपको करना क्या है, अपने मानसिक स्थिति यानी कि अपने दिमाग तसन कैंसर ही रखना है। आर्थिक आवक बढ़ने की वजह से आत्मविश्वास भी महसूस होगा और जो काम को अधिक बेहतरीन कराने के लिए महत्वपूर्ण भी साबित हो सकता है। पार्टनर की वजह से जीवन में स्थिरता और आपके व्यक्तित्व में बदलाव नजर आएगा। मित्रों, पेट से संबंधित तकलीफ को दूर करने के लिए खान पान में बदलाव लाने की आवश्यकता होगी और आपको बता दें कि जीवन में हो रही प्रगति और नए कामों की जिम्मेदारी दोनों में संतुलन बनाए रखना होगा। आपके लिए ऐसा करना संभव भी हो पाएगा। आपकी व्यक्तिगत जीवन से संबंधित हर एक बात से आपको खुशियां प्राप्त होने वाली है और अपने अंदर की सकारात्मकता को बरकरार रखें और जो काम कठिन लग रहे हैं उनके लिए प्रयत्न बढ़ाएं, क्योंकि जब तक कठिन कार्यों के लिए आप प्रयत्न नहीं बढ़ाएंगे आपके कार्य रुके रहेंगे, आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। जिस मौके की आपको काफी लोगों से तलाश थी उससे संबंधित जानकारी प्राप्त भी होगी और काम करने की इच्छा भी प्रबल होगी। करीबी मित्रों के साथ रिलेशनशिप बन सकता है। तो वहीं आपको बता दें मित्रों कि इस समय में आपको थोड़ा सा बदलाव खुद के लिए भी लाना होगा, अर्थात विदेश में रहने वाले व्यक्तियों से आपको खुश खबर प्राप्त हो सकती है। तो निर्णय लेते समय आपको शुरुआत में अपने निर्णय पर विश्वास नहीं होगा, लेकिन यह विश्वास की कमी क्यों है, इस बात का पता लगाएं। बात तो में प्रगति देखने के बाद विश्वास और खुशियां दोनों ही आपको प्राप्त होगी।
आपको बता दें कि पारिवारिक सदस्यों के लिए कुछ ना कुछ उपहार लाना संबंधों में और अधिक मधुरता लाएगा। प्रणय संबंध भी प्रगाढ़ होंगे और काम की अधिकता की वजह से कुछ थकान और कमजोरी महसूस हो सकती है, तो उचित खानपान और आराम भी अवश्य लें। इस समय अगर अपनी दिनचर्या से संबंधित कोई खास निर्णय लेने के लिए प्रयासरत हैं तो परंतु ले लीजिए, लेकिन आर्थिक मामलों में अप्रत्याशित लाभ मिलने से मन प्रफुल्लित रहेगा और युवाओं को अपने मन मुताबिक कार्य बनने से राहत मिलेगी। मित्रों, दोस्तों के साथ मौज मस्ती में समय व्यर्थ न करके अपने कार्यों पर ध्यान दें तथा अपनी ऊर्जा का सकारात्मक उपयोग करें। कभी-कभी आपके अंदर अहम की भावना आ जाती है, जिसकी वजह से कुछ संबंधों में तनाव उत्पन्न हो सकता है। मित्रों, व्यवसायिक गतिविधियों में ज्यादा सुधार की उम्मीद नहीं है, फिर भी काम में रुकावट नहीं आएगी तो जल्द ही स्थितियां भी अनुकूल होंगी। कमीशन, टैक्स आदि जैसे व्यवसाय में गति आएगी और ऑफिस में व्यर्थ ही किसी के साथ ज्यादा न उलझें। जीवन साथी की भावनाओं का ध्यान रखें, अर्थात उनकी भावनाओं को ठेस न पहुंचे। आप उनकी भावनाओं के साथ किसी भी प्रकार का खिलवाड़ न करें। जीवन साथी की भावनाओं को अगर आप हल्के में लेंगे तो आपका पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन थोड़ा सा डगमगा सकता है। सिर दर्द व तनाव जैसी शिकायत महसूस होगी तो गर्मी से बचाव करें तथा तरल पदार्थों का अधिक से अधिक सेवन करें। कुछ समय आत्ममंथन और चिंतन में भी जरूर लगाएं, क्योंकि कभी-कभी लापरवाही और अति आत्मविश्वास की वजह से धोखा भी खा सकते हैं।